कोरोना वाइरस के बाद चीन पर अब हंता वाइरस का कहर सुरू हो गया चूहों से फैलने वाले इस वाइरस की चपेट में आकर चीन के पच्छमी राज यूनान में एक बेक्टी की मौत हो गई जबकि कई लोगों के इसके संक्रमित होने की आशंका है जैसे की चूहें और गिलरी अमेरिका में इस वाइरस को न्यू वर्ल्ड हंता वाइरस के नामसे जाना जाता है हंता वाइरस चूहे के यूरीन, मल और लार से फैलता है अगर कोई इंसान इसके संपर्क में आता है तो वह संक्रमित हो सकता है वेज्ञानिकों के मुताबिक हंता वायरस भी जान लेवा है लेकिन आपको घबराने की जरूत नहीं है क्योंकि हंता वायरस कोरोना की तरह हवा की जरिये नहीं फैलता और यहां इंसान के संपर्क में आने से भी नहीं फैलता इसलिए आपको घबराने की बिल्कुल जरूत न है तो उसके हंता वायरस से संक्रमीत होने का खत्रा बढ़ जाता है हंता वायरस संक्रमीत होने पर इनसान को तेज बुखार सीर दर्द बधन दर्द पेट में दर्द उल्टी और डायजी से लक्षन दिखाई वैग्यानिकों के मुताबिक चूहों की चार प्रजातियां ऐसी हैं जो हंता वायरस का वाहक हैं। इन में सबसे अहम हैं अमिरिका में पाये जाने वाला डियर माउस या आम चूहे के मुकाबले थोड़ा छोटा होता है। इसके सरीर के लंबाई दो से तीन इंच होती है। सर जहां पेड़ पौधे अधिक हैं वहां इस वायरस का खत्रा सबसे अधिक होता है। आपके मन में एस सवाल जरूर उड़ते होंगे कि क्या इसकी कोई वैक्सीन हैं। आपको बता दे कि अब तक इसकी कोई वैक्सीन तयार नहीं हो सकी है। ऐसे में मरीजों को विसे स्केर क जरूरत होती है। जितनी जल्दी मामला पकड़ में आता है उतना ही बेतर है। CDC के मुताबिक या वायरस तीन तरह से फैलता है। पहला अगर वायरस का वाहाक चूहा किसी इंसान को काट ले तो इंसान संक्रमित हो सकता है। हाला कि ऐसे मामले कमी सामने आते हैं। दूसरा किसी जगा या चीज पर मौजूद चूहे का मलमुत्र या लार के संपर्ग में इंसान आता है और अपने नाग मूँ को छूता है तो वह इंसान इस वायरस से संक्रमित हो सकता है। तीसरा अगर इंसान ऐसी चीज खाता है जिस पर चूहे का मलमुत्र या लार मौजूद हो तो वह इंसान इस वाइरस से संक्रमित हो सकता है CDC के मुताबिक हंता वाइरस जानले वा है इस संक्रमित ब्यक्तियों के मनने का आकड़ा 38% है हंता वाइरस से रिलेटेड आपके पास कोई जनकारी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ऐसे वीडियो देखने के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल से वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक और अपने दोस्तों में सेयर करना ना भूले थाइंक यू